प्रदेश में बीजेपी सरकार का गठन होने वाला है और जयराम ठाकुर नए मुख्यमंत्री की शपथ कल ग्रहण करने वाले हैं। बीजेपी के गढ़ हमीरपुर में भी लोगों को नए मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर से काफी उम्मीदें हैं। HTODAY NEWS CHANNEL ने कुछ वर्ग के लोगों से बातचीत की। लोगों का कहना है कि हमीरपुर में नए बस अड्डे का निर्माण जल्द होना चाहिए। साथ ही सालों से लटके मेडिकल कॉलेज के मेडिकल कॉलेज को भी जल्द बनाया जाना चाहिए। कुछ लोगों का कहना है कि नई सरकार से काफी उम्मीदें हैं और विकास कार्य करवाए जाने चाहिए। लोगों का कहना है कि पहली बार इतने बहुमत से सरकार बनी है और इसके चलते हमीरपुर जिला को भी काफी उम्मीदें हैं कि विकास से लेकर जनहित के फैसले पर सरकार काम करेगी।
हिमाचल प्रदेश में कल नई सरकार सत्तासीन हो रही है। प्रदेश के तेरहवें मुख्यमंत्री के रूप में जयराम ठाकुर कल शपथ ग्रहण करेंगे। आइए हमीरपुर में जानते हैं क्या है लोगों की उम्मीदें उनसे। अनूप जी हमारे साथ हैं। अनूप, क्या चाहते हैं आप जो प्रदेश में नए मुख्यमंत्री आ रहे हैं, क्या उम्मीदें रखते हैं आप उनसे?
सबसे पहले तो जयराम ठाकुर जी को मैं, क्योंकि कल वो सत्ता संभालने वाले हैं हिमाचल प्रदेश की, तो उनको बहुत बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि उनके आने से, क्योंकि वो ऐसे व्यक्तित्व हैं, एक ईमानदार व्यक्तित्व हैं और एक गरीब परिवार से आते हैं, सो वो सारे गरीबों का दर्द समझेंगे, हिमाचल का दर्द समझेंगे और हर जगह बारह जिलों में जो है वो एक समान रूप से विकास करवाएँगे। किसी भी व्यक्ति को मौका नहीं देंगे ताकि कल कोई भी व्यक्ति उनके ऊपर आरोप लगाए कि क्षेत्रवाद की राजनीति को बढ़ा रहे हैं या दूसरी तरह का कोई आरोप लगे। सो जयराम ठाकुर जी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएँ।
कप्तान खड़े हैं हमारे साथ, पूर्व सैनिक हैं। कैप्टन साहब, बताना चाहेंगे कि आप क्या चाहते हैं कि नई सरकार जो है पूर्व सैनिकों के लिए क्या लेकर आए?
पूर्व सैनिकों के लिए तो वो रोजगार की कोई ना कोई योजनाएँ लेकर आए, और मैं स्पेशल ये चाहता हूँ कि शिक्षा में जयराम जी जो सरकारी स्कूल हैं उनका ढंग से नवीनीकरण करें और ढंग से बच्चों की शिक्षा का हिसाब चल सके।
आ, हमारे साथ विकास मौजूद है। विकास, कहीं ना कहीं क्षेत्रवाद के नाम पर जो है बार बार बात होती है, हर मुख्यमंत्री पे क्षेत्रवाद के आरोप लगते हैं। क्या चाहते हैं आप कि मुख्यमंत्री क्षेत्रवाद के साथ काम हो कि नहीं हो?
सर्वप्रथम तो मैं आपके माध्यम से लाखों भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को बधाई देता हूँ कि यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है। श्री जयराम ठाकुर जी हमारे मुख्यमंत्री बन रहे हैं और हम ये आशा करते हैं कि ये जैसे कि कांग्रेस सरकार क्षेत्रवाद फैलाती रही है, भारतीय जनता पार्टी इस तरह की राजनीति नहीं करेगी और कानून व्यवस्था को सुधारेगी और ये जो हमारे स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं उनको भी सुधारेगी और युवाओं को आगे लेके चलेगी।
आ, हमारे साथ मौजूद हैं डेंटिस्ट हैं, काम करते हैं निजी। डॉक्टर साहब, एक जानना चाहेंगे, हिमाचल में मेडिकल के नाम पे जो है बहुत ज़्यादा बात होती है, मेडिकल कॉलेज खुल चुके हैं, डॉक्टरों की कमी है, क्या चाहेंगे एक एज अ डॉक्टर आप प्रोफेशन क्या चाहेंगे?
पहले तो मैं जयराम जी को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, मुख्यमंत्री के रूप में वो शपथ ले रहे हैं कल, और मैं उनसे यही उम्मीद करता हूँ कि प्रदेश में जो डॉक्टरों की कमी है उनके लिए वो उनके, उनका मुख्य मुद्दा होना चाहिए कि अधिक से अधिक डॉक्टर तैनात करें और जितने भी मेडिकल कॉलेज में कॉलेजेस हैं उनमें अच्छी से अच्छी सुविधा सारे प्रदेश की जनता को मिले। और मैं एज ए दंत चिकित्सक भी मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वो दंत चिकित्सकों की ओर भी ध्यान दें और उनकी भी काफ़ी ज़्यादा रिक्रूटमेंट्स हॉस्पिटल्स में करें। धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ कुछ लोग जिनका सीधा सीधा कहना था कि विकास और क्षेत्रवाद जो है उस पर काम होना चाहिए, लेकिन जो क्षेत्रवाद है, जो जहां भी क्षेत्रवाद के नाम पे जो राजनीति होती है वो इस बार नहीं होनी चाहिए।
गौरतलब है कि कांग्रेस के पांच सालों में हमीरपुर में जहां नए बस अड्डे का निर्माण कार्य अधर में है तो तकनीकी विश्वविद्यालय का काम भी पूरा नहीं हो सका है। इसके साथ ही मेडिकल कॉलेज के बनाने को लेकर भी अभी तक कोई काम शुरू नहीं हुआ है। नई सरकार बीजेपी के बनने पर हमीरपुर के लोगों को भी उम्मीदें जगी हैं कि सरकार अच्छा काम करेगी।